Xiaomi के HyperOS के नए सिस्टम ऐप के अपडेट्स आ चुके हैं सामने, जिसको हम लोग अभी टेस्ट करने वाले हैं। यहाँ पे आपको पांच ऐप्स के नए अपडेट देखने को मिल रहे हैं और ये लेटेस्ट ही एक्सट्रैक्ट किए गए हैं। सभी में कुछ ना कुछ नए फीचर्स, चेंजेस और यूआई बग फिक्सेस देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग इंस्टॉल करते हैं सिस्टम लॉन्चर का अपडेट और चेकआउट करते हैं गाइस कि इस बार के अपडेट में आपको क्या चेंजेस देखने को मिले हैं। हो सकता है आपने ये अपडेट ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा हो बट आपको फीचर और चेंजेस के बारे में पता ना हो, तो यहाँ पे मैं आपको शो कर देता हूँ। तो डन पे क्लिक करते हैं, इसको करते हैं फोर्स क्लोज। ये थोड़ा सा वक्त लेगा गाइस इसको रिफ्रेश करने में। अब यहाँ पे रिफ्रेश कंप्लीट हो चुका है। चेकआउट करते हैं गाइस, तो क्लियर कर दूं यहाँ पे अभी भी कोई इशू देखने को नहीं मिलता। सेटिंग में चेकआउट करते हैं क्या हमें नए लेआउट देखने को मिल रही है कि नहीं। तो यहाँ पे बैकग्राउंड में वो चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं। उसी के साथ यहाँ पे नए ऑप्शंस इंक्लूड नहीं किए गए हैं, वही हमें आपको पुराने ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। ऐप सजेशन को आप लोग ऑफ कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे आपको मल्टी कलर का सेटअप देखने को मिलता है। इन ऐप क्वेरी मोड आपको देखने को मिलता है जो कि आप लोग ऑन कर सकते हो। बाकी आपको वही पुराने बेसिक चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। तो एज सच यहाँ पे सेटिंग में चेंजेस देखने को नहीं मिल रहे हैं, बट जो ओवरऑल सेटिंग है गाइस उसमें यहाँ पे कुछ मेजर चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, वो मैं आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ। उसी के साथ इसके एनिमेशन भी चेकआउट करेंगे। तो ये रही गाइस सेटिंग एपीके। तो यहाँ पे हम लोग जाते हैं यहाँ पे वॉलपेपर वाले सेक्शन में, तो यहाँ पे हमें देखने को मिल जाते हैं गाइस डिफरेंट वॉलपेपर्स। उसी के साथ यहाँ पे यूआई की बात करें तो यहाँ पे लॉक स्क्रीन में जो इशू था, बग था, वो अब फिक्स कर दिया गया है, जो कि मैं आपको बताऊंगा कहाँ से आप लोग कर सकते हो, मतलब इसको कस्टमाइज़ कैसे कर सकते हो वो मैं आपको आगे बताऊंगा, जो कि नया फीचर ऐड किया गया है। उसी के साथ यहाँ पे आपको और ऑप्शन मिल जाते हैं फिंगरप्रिंट के, जो कि अभी भी चार देखने को मिलते हैं बट पहले से ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड हो चुके हैं, जो कि इफेक्ट काफ़ी अच्छा निकल के आता है सामने। उसी के साथ यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन शेड भी पुरानी बेसिक ही देखने को मिलती है। उसी के साथ यहाँ पे हम लोग बात करें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की, तो हाँ इसका जो पॉपअप एनिमेशन है वो अब चेंज हो चुका है। ये देख सकते हो कुछ इस तरह का निकल के आता है सामने, जो कि काफ़ी कूल लगता है। और इसका क्लोजिंग एनिमेशन भी पहले से ज़्यादा इंप्रूव कर दिया गया है। ऑलमोस्ट यहाँ पे वॉलपेपर में ज़्यादा चेंजेस नहीं है। उसके बाद जाते हैं लॉक स्क्रीन में, स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पे आपको प्रेस होल्ड एडिट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये फीचर, ये सेटिंग हाल ही में इंट्रोड्यूस की गई है क्योंकि यहाँ पे गाइस लॉक स्क्रीन में बग देखने को मिलते थे। टैप एंड होल्ड में यहाँ पे आपको रैंडम क्लिक देखने को मिल जाता था, जिसको आप लोग अपने हिसाब से ऑफ कर सकते हो। तो ये यहाँ पे फीचर देखने को मिलता है जो कि आपकी लॉक स्क्रीन में जो बग्स थे उनको फिक्स कर सकता है। तो ये आपकी अपनी पर्सनल प्रेफरेंस है गाइस, जहाँ पे आप लोग सिंपली एडिट कस्टमाइज़ करने में जो दिक्कतें आती थी वो अब आपको देखने को नहीं मिलेगी, जो कि आप लोग सिंपली अपडेट कर पाओगे। तो एज सच गाइज आप इन फीचर्स को एक्सेस कर सकते हो, इसको सिंपली ऑन करके ऑफ करके इजीली आप इसे कस्टमाइज़ कर पाओगे। तो ये यहाँ पे चेंजेस देखने को मिल रहे हैं मेजर। बाकी गाइज बात करें तो मैंने इसे HyperOs में इंस्टॉल किया है, बट ये गाइज MIUI 14 में भी प्रॉपरली वर्क कर रहा है। मैंने उसकी भी टेस्टिंग करके देखी, एज सच कोई भी दिक्कतें आपको देखने को नहीं मिल रही। हाँ, ये जो लॉक स्क्रीन वाला फीचर है गाइस वो उसमें देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि वो फीचर उसमें सपोर्टिव ही नहीं है। बाकी जो चेंजेस है गाइस वो सिमिलर आपको वैसे देखने को मिल रहे हैं। और जैसे आप लोग इसको अपडेट करोगे आपको यहाँ पे सिक्योरिटी स्टेटस वाला भी अपडेट देखने को मिलेगा, जिसको आप लोगों को एक बार फ़ोन को रिस्टोर करना पड़ेगा ताकि फ़ोन में फ्यूचर में कोई दिक्कतें ना आए। तो ये भी गाइज आप लोग सिंपली ट्राई कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे सिस्टम लॉन्चर में जो ऐप एनिमेशन है guys, app closing animation, open animation, icon animation, वो भी पहले से ज़्यादा स्मूथ हो चुका है। जिनके फ़ोन में सपोर्टिव होगा गाइस उसी में ये सिंपली वर्क करेगा, बाकियों में वर्क नहीं करेगा।
उसी के साथ गाइस नेक्स्ट ऐप की बात की जाए तो यहाँ पे रिकॉर्डर में चेंजेस आए हैं। ये गाइस लेटेस्ट बीटा ऐप से एक्सट्रैक्ट किया गया है और कुछ फ़ोन में तो गाइस यूआई ही चेंज हो चुका है रिकॉर्डर का। बट चेकआउट करते हैं गाइस कि क्या हमारे बेसिक फ़ोन्स में इंडिया में ये चेंजेस देखने को मिलते हैं कि नहीं। तो यहाँ पे हमें अभी तक पुराना वाला ही देखने को मिल रहा है। उसके बाद सेटिंग में चेकआउट कर लेते हैं क्या नए फीचर्स देखने को मिलते हैं कि नहीं। तो यहाँ पे हमें एयर पीस मोड देखने को मिल जाता है, रिसेंट डिलीट आइटम्स देखने को मिल जाती है, सिंक आइटम्स देखने को मिल जाती है, वही बेसिक चीज़ें हैं, प्राइवेसी, यूज़र डाटा, ये बेसिक चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। उसके अलावा ऐसा कोई बड़ी चीज़ देखने को नहीं मिलती है। उसी के साथ चेकआउट करें तो यहाँ पे आपको मैसेजेस, कॉल, उसी की रिकॉर्डिंग देखते हैं। तो यहाँ पे इसका यूआई ऐसा चेंज नहीं हुआ है। हाँ, जो पॉपअप एनिमेशन है वो पहले से ज़्यादा स्मूथ हो चुका है और ये गाइस बेसिक आपको देखने को मिलता है। हाँ, ऑप्टिमाइज हो चुका है, ये चीज़ अच्छी है, बट यूआई अभी तक देखने को नहीं मिल रहा, बट ग्लोबल में गाइस देखने को मिल चुका है, इंडिया में भी बहुत जल्द आ जाएगा। उसी के साथ नेक्स्ट अपडेट है गाइस सिक्योरिटी का, तो इसको अपडेट कर लेते हैं। जहाँ पे आप लोग देख सकते हो गाइस लोगों का कलर चेंज हो चुका है, जो कि अब आपको डिफरेंट देखने को मिल रहा है। इसका रीज़न है गाइस आइकन पैक, जो कि कौन सा है मैं आपको आगे बताऊंगा। उसी के साथ गाइस यहाँ पे बात कर लेते हैं सिक्योरिटी की। तो सिक्योरिटी में गाइस कोई भी बग नहीं है, क्योंकि ये जो एपीके मैं आपको देने वाला हूँ वो बिल्कुल स्टेबल है, जिसमें आपको प्राइवेसी प्रोटेक्शन का नया यूआई देखने को मिल जाता है, जिसमें आप लोगों को परमिशन हैंडलिंग के और ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, जो कि पहले से ज़्यादा इंक्लूड कर दिए गए हैं। यहाँ पे आपको आपकी कौन कौन सी ऐप रिकॉर्डिंग ऑडियो ये यूज़ कर रही है ये शो करता है। उसी के साथ इंटरकनेक्टिविटी बेसिक जो फीचर्स हैं वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। हिडन ऐप्स आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, वर्चुअल आईडी देखने को मिलती है, जो कि एक साथ समराइज कर दी गई है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। उसी के साथ यहाँ पे आपको हेल्थ एक्टिविटी में कौन कौन सी एप्लीकेशंस हैं जो कि आप लोग सिंपली कस्टमाइज़ कर सकते हो, कौन कौन से एक्सेस ले रहे हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती है। उसी के साथ यहाँ पे रिसेंट डिलीटेड एपीकेज, कौन कौन सी एपीके फालतू है ये देखने को मिलती है, जो कि आप लोगों को होम स्क्रीन पे भी देखने को मिलती है। रिसेंट डिलीटेड फोटोज़ भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, इसका ऑप्शन देखने को मिलता है, और ये सेम ऑप्शन यहाँ पे होम स्क्रीन पे भी देखने को मिल रहा है। कुछ इस तरह से यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, ये रहा वो ऑप्शन। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे कुछ इस तरह से कस्टमाइज़ की गई है। बाकी ओवरऑल सिक्योरिटी है पहले से ज़्यादा स्मूथ आपको देखने को मिलती है, कोई भी बग नहीं है, फोर्स क्लोज नहीं हो रही है, जो कि दिक्कतें आ रही थी कुछ लोगों को कि सिक्योरिटी ऐप जैसे अपडेट कर रहे थे वो फोर्स क्लोज कर जा रही थी, स्टॉप कर जा रही थी। तो वैसे कोई भी इशू यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं, जो कि एक अच्छी चीज़ है। उसी के साथ गाइस ऐप वॉलेट का भी नया अपडेट देखने को मिल रहा है, जिसमें आपको नए विजेट्स इंट्रोड्यूस किए गए हैं। तो वो विजेट्स कौन से है गाइस और आप लोग उसे कैसे इनेबल कर सकते हो, चेकआउट करते हैं। तो यहाँ पे हमने ऐप वॉलेट अपडेट कर लिया है, हमें वही बेसिक देखने को मिलता है। जब हम स्क्रॉल डाउन करते हैं तो ऐड न्यू रिकमेंडेड विजेट्स पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे, विजेट्स वाला ऑप्शन ऐड होगा, जो कि काफ़ी बेसिक वाला है। जैसे कि यहाँ आपको विजेट्स मिल जाते हैं क्लॉक वाले, अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। ऐसे डिफरेंट ऑप्शंस भी अब आपको देखने को मिल रहे हैं। बट यहाँ पे आपको फुटबॉल और बास्केटबॉल के नए विजेट्स देखने को मिल रहे हैं, जो कि आप लोग अब सिंपली ऐड कर सकते हो। यहाँ पे अपने ऐप वॉलेट में टैप करते हो, सिंपली ऐड हो जाएगा। तो दूसरा वाला आएगा, इस वो भी ऐड कर लेते हैं बेसबॉल का।
तो इसी हिसाब से गाइस ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। फुटबॉल और बास्केटबॉल आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। ये गाइस नई विजिट्स इंट्रोड्यूस की गई है, बाकी जो ओवरऑल विजिट्स हैं वो भी प्रॉपरली वर्क कर रही है, कोई इसमें दिक्कतें देखने को नहीं मिल रही। तो यहाँ पे डे बाय डे और भी विजिट्स ऐड की जाएगी जिसके साथ और ज़्यादा इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। ऐप वॉलेट में भी कस्टमाइजेशंस देखने को मिलेगी और हाँ, इसमें रिकमेंडेशंस को ऑफ करना ताकि एड्स फ्यूचर में आपको देखने को ना मिले। तो ओवरऑल गाइस इस बार की जो सिस्टम ऐप के अपडेट्स हैं वो काफ़ी क्रेजी हैं और आप लोग इनको सिंपली इंस्टॉल कर सकते हो, क्योंकि इन सभी के जो डाउनलोड लिंक्स हैं गाइस वो दे दिए हैं डिस्क्रिप्शन में। और इस बार जिन लोगों को दिक्कत आती है इन एपीकेस को डाउनलोड करने में, तो यहाँ पे गाइस वेबसाइट का लिंक दे दिया है tech Stoker, वैसे आप लोग सर्च कर सकते हो। सिंपली क्रोम पे जाना है, सर्च करना है tech Stoker, आपको यहाँ पे सबसे पहले नंबर पे ही जो पोस्ट है सिस्टम ऐप्स वाली वो देखने को मिलेगी, जिसमें आप लोगों ने सिंपली टैप करना है और वहाँ पे गाइस आपको डाउनलोड लिंक्स देखने को मिल जाएंगे सारी एपीके के, वो भी सेपरेट, तो जो कि आप लोग सिंपली ट्राई कर सकते हो। बाकी आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो।